दोस्तों, आज जो मूवी मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वो कई सारे देशों में बैन है, लेकिन एनी how मुझे ये मूवी मिल ही गई। इसके बारे में ना तो इंटरनेट पर डिटेल्स अवेलेबल है और ना ही किसी प्लेटफॉर्म पर, लेकिन आप सभी को इस वीडियो में इस मूवी का पूरा एक्सप्लेनेशन मिलेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। मूवी के फर्स्ट सीन में एक लड़की जंगल में भाग रही थी। वो पूरी तरह से खून में लथपथ और बहुत ही ज़्यादा घायल होती है। तभी अचानक पीछे से एक आदमी उसे तीर मार देता है और नेक्स्ट सीन में वो उस लड़की के पास आता है और उसका गला काट कर उसे मार देता है, जिसके बाद में ये सीन यहीं पर कट कर दिया जाता है और मेन मूवी स्टार्ट होती है, जहां पर एना नाम की लड़की अपनी कार में है और अपनी फ्रेंड्स क्लेयर और रोज को कैंपिंग ट्रिप के लिए पिक करने जा रही है। फिर वो तीनों अपनी एक और फ्रेंड सारा के घर पर जाते हैं, जहां पर क्लेयर और एना रोज को उसे लेने जाने को कहते हैं। सारा और रोज बचपन के दोस्त हैं और हाल ही में सारा का ब्रेकअप हुआ था, जिससे कि वो इस ट्रिप पर नहीं जाना चाहती थी और उन्हें जाने के लिए मना कर देती है। लेकिन रोज़ सारा को कन्विंस करके उसे अपने साथ में ट्रिप पर ले आती है। नेक्स्ट सीन में वही आदमी एना की लाश को घसीट कर ले जाता है और उसके पैरों को रस्सी से बांधकर उसे उल्टा लटका देता है और फिर वो उसके दोनों हाथ के पंजों को काट देता है। जिसके बाद में मूवी वापस से प्रेजेंट टाइम में आती है, जहाँ पर चारों लड़कियाँ रास्ते में हैं और ये सभी बहुत इंजॉय कर रहे हैं। वे सभी लोग जंगल में एंटर होते हैं और एना कार को ड्राइव कर रही थी। उसका ध्यान मैप पर होता है और तभी वहाँ पर अचानक रास्ते में एक जर्मन लड़का एरिक आ जाता है, जिसे कार से टक्कर होने ही वाली थी, लेकिन वो जिसे तैसे बच जाता है। एरिक को ज़्यादा चोटें नहीं आती, वो जल्दी उठ जाता है और क्लेयर उससे थोड़ा फ्लर्ट करती है, जिसके बाद में वे लोग वहाँ से चले जाते हैं। थोड़ी दूर जाने के बाद में ये चारों लड़कियाँ रास्ता भटक जाती है और उन्हें रास्ते में एक आदमी दिखाई देता है, जिसे देखकर वे गाड़ी रोक देती है उससे रास्ता पूछने के लिए। इस आदमी का नाम फिलिप होता है और वो दिखने में बहुत ही ज़्यादा खतरनाक लग रहा था। वो उन लड़कियों के पास आता है और उन्हें घूरने लगता है। रोज़ को ये सब बड़ा ही अजीब लग रहा था और वो सबको वहाँ से जाने के लिए कहती है, मगर क्लेयर उससे रास्ता पूछ रही थी और अचानक से उस आदमी के पास से एक मांस का टुकड़ा गिर जाता है, जिसे ये सब लड़कियाँ नोटिस कर लेती है और जल्दी ही वहाँ से निकल लेती है। फिलिप इन सभी लड़कियों को जाता हुआ देख रहा था और तभी उसके पीछे से उसका दोस्त सैमुअल आता है और ये भी पूरी तरह से खून में लथपथ था, जो कि फिलिप के साथ साथ उन लड़कियों को जाते हुए देखने लगता है। और फिर थोड़ी देर के बाद में चारों लड़कियां कैनेडियन वुड्स के स्टार्टिंग पॉइंट पर पहुंच जाती है। सब कार में से अपना सामान और टेंट निकालते हैं और जंगल के अंदर जाने लगते हैं। थोड़ी दूर चलने पर एना क्लेयर को एकदम से रोकती है और बताती है कि वो अभी-अभी एक ट्रैप के ऊपर पैर रखने वाली थी।
उस ट्रैप के ऊपर एक कपड़े की निशानी होती है जिससे कि एना समझ जाती है कि यहाँ पर ट्रैप लगा हुआ है, जिसके बाद में वे सभी उस ट्रैप को इग्नोर करके आगे निकल जाते हैं और फिलिप और सैमुअल भी उनका पीछा करते रहते हैं। फिर काफ़ी देर तक चलने के बाद में चारों लड़कियां अपने कैंपिंग पॉइंट पर पहुंच जाती है। सारा एना की किसी बात से नाराज़ होकर वहां से चली जाती है और रोज़ उसके पीछे पीछे जाती है। क्लेयर और एना टेंट लगाने लगते हैं और सारा तालाब में स्विम करके बाहर आती है, जिसके बाद में वो रोज़ के साथ में बियर पीने लगती है। तभी हमें पता चलता है कि सारा प्रेग्नेंट है और उसका अभी अभी ब्रेकअप भी हुआ था और वो रोज़ से कहती है कि वो ये बात किसी को भी न बताए, जिसके बाद में वे दोनों वापस चले जाते हैं। लेकिन उन्हें ये नहीं पता था कि फिलिप और सैमुअल वहीं पर हैं जो कि उन्हें दूर से देख रहे थे। रात होने पर चारों लड़कियां बोन फायर के पास में एंजॉय कर रही थी और क्लेयर सभी के फोटोज क्लिक कर रही थी। रोज साइड में रखा हुआ पानी पीने जाती है, तभी फ्लैश चमकता है और उससे अपने ठीक सामने फिलिप खड़ा हुआ दिखाई देता है। वो चिल्लाकर बाकी सबके पास आती है और उन्हें ये बताती है कि अभी अभी उसने उसी आदमी को देखा है जिससे कि उन्होंने रास्ता पूछा था। और फिर सब लड़कियां टॉर्च लेकर देखने जाती है पर उन्हें वहां पर कोई भी चीज़ नहीं दिखाई देती है। वे सभी वापस आते हैं और फिर सो जाते हैं। अगले दिन उठकर सब टेंट से बाहर आते हैं और तालाब में नहाने के लिए चले जाते हैं। और दूसरी तरफ सैमुअल किसी इंसान के हाथ पैर को काटकर अपनी गाड़ी की डिक्की में रख रहा होता है और हमें ये पता लगता है कि इन्होंने यहाँ पर किसी आदमी को मार दिया है। लेक में नहाने के बाद में सभी लड़कियां बाहर आती है और एना कपड़े बदलने के लिए थोड़ा दूर चली जाती है। उसे वहां से कुछ स्मेल आती है और वो जब देखने जाती है तो वो फिसल जाती है। वो देखती है कि पेड़ के पास में बहुत सारा ताज़ा ताज़ा खून पड़ा हुआ है और वो बहुत ही ज़्यादा डर जाती है और चिल्लाने लगती है। एना की आवाज़ सुनकर बाकी की लड़कियां उसके पास आती है और वे सभी ये देखते हैं कि पेड़ पर किसी के आधे कटे हुए पंजे लटक रहे हैं। वे सभी ये देखकर डर जाते हैं और क्लेयर उसकी फ़ोटोज़ लेने लगती है। क्लेयर बाकी सभी जगहों की फ़ोटोज़ ले रही थी और तभी उसे कैमरे के सामने फिलिप खड़ा हुआ दिखाई देता है, जो कि कैमरे के थ्रू क्लेयर की आंख में एक तीर मार देता है और क्लेयर वहीं ज़मीन पर गिर जाती है। फिर बाकी की लड़कियां ये देखकर वहां से भागने लगती है और सामने से सैमुअल आता है और एना के मुंह पर अपनी गन से मार देता है और वो वहीं पर बेहोश हो जाती है। रोज़ और सारा वहां से दूसरी तरफ भागते हैं, मगर फिलिप उनके सामने आ जाता है। रोज़ उसके मुंह पर मारती है जिससे कि वो गिर जाता है और दोनों वहां से भाग जाती है। जिसके बाद सैमुअल रोज़ के पैर पर गोली मार देता है जिससे कि वो गिर जाती है। सैमुअल सारा पर भी गोलियां चलाता है लेकिन वो बच जाती है और वहां से भाग जाती है। यहाँ पर क्लेयर अभी भी ज़मीन पर पड़ी हुई थी और वो दर्द में पड़ी हुई थी। उसकी आंखों के आर पार फिलिप का लगाया हुआ तीर घुसा हुआ था, जिसके बाद में फिलिप उसके पास जाता है और उसकी आंख से उस तीर को निकाल लेता है। तीर के साथ साथ क्लेयर की आंख भी बाहर आ जाती है जिससे कि फिलिप खा लेता है।
और फिर फिलिप सारा का पीछा करने निकलता है। सारा बहुत देर तक भागने के बाद में एक गुफा में पहुंच जाती है जहां पर बहुत ही ज़्यादा अंधेरा होता है। वो वहां पर पड़ा हुआ एक लकड़ी का टुकड़ा उठा लेती है और फिलिप उसका पीछा करते करते गुफा में घुस जाता है और उसके पास पहुंचते ही सारा उसे लकड़ी से मार देती है, जिससे कि वो बेहोश हो जाता है और सारा गुफा से बाहर आ जाती है। और फिर थोड़ी दूर भागते भागते सारा एक पेड़ से जाकर टकरा जाती है और वो वहीं पर बेहोश हो जाती है। और जब सारा को होश आता है तो वह देखती है कि रोज़ एक पेड़ से बंधी हुई है और एना भी वहाँ पर मौजूद है, जिसके पास में सैमुअल जाता है और वो एना का बड़ी बेरहमी से रेप करता है, जिसे देखने के बाद में सारा जोर जोर से चिल्लाने लगती है। और फिर एना का रेप करने के बाद में सैमुअल एना के पेट में चाकू घुसाकर उसे मार डालता है। फिर नेक्स्ट सीन में हम ये देखते हैं कि सारा के पास में फिलिप आता है और उसके बाल पकड़कर उसका सिर पेड़ पर मारने लगता है और फिर वो उसका रेप करने के लिए आता है। फिलिप सारा की तरफ बढ़ ही रहा था कि तभी सारा को ज़मीन पर से एक फावड़ा मिल जाता है, जिससे कि वो फिलिप के सर पर मार देती है और वो फावड़ा फिलिप के सिर में धंस जाता है और फिलिप की वहीं पर मौत हो जाती है। जिसके बाद में ये सीन यहीं पर कट हो जाता है और नेक्स्ट सीन में सैमुअल एना की लाश को ले जाकर एक बैग में डाल देता है। वो लड़कियों के टेंट में जाकर उनका रखा हुआ सामान देखने लगता है। सैमुअल को एकदम से पीछे से कुछ आवाज़ें आती है जिसे देखने के लिए वो वहाँ पर चला जाता है और तभी सारा रोज़ के पास आती है और उसकी रस्सी काटने की कोशिश करती है, लेकिन इतने में सैमुअल वहाँ पर वापस आ जाता है और सारा टेंट में छुप जाती है। सैमुअल अब रोज़ का रेप करने वाला था और वो रोज़ के पास आने की कोशिश करता है, तभी सारा उसकी गन उठाकर उसके पीछे आकर खड़ी हो जाती है, लेकिन उसे गन चलाना नहीं आती थी। ये देखने के बाद में सैमुअल उसके पास आने लगता है, लेकिन एकदम से उससे गन चल जाती है और सैमुअल को लग जाती है। सारा सैमुअल के ऊपर दो गोलियां शूट करती है और फिर वो रोज़ के पास आती है और उससे छुड़ाने के बाद में दोनों जाने लगते हैं। सारा और रोज़ जैसे तैसे थोड़ी दूर चलते हैं, लेकिन रोज़ अब चल नहीं पा रही थी क्योंकि उसके पैर में गोली लगी हुई थी। और फिर सारा उसके पैर से गोली निकालने की कोशिश करती है, जिससे कि रोज़ वहीं पर बेहोश हो जाती है। और फिर सारा उसे अपनी पीठ पर उठाकर जंगल के रास्ते अपनी कार तक ले आती है। सारा रोज़ को जैसे ही कार में बैठाती है कि तभी वहाँ पर सैमुअल आ जाता है और सारा के ऊपर गोलियां चलाने लगता है, लेकिन रोज़ जैसे तैसे बच जाती है और वो सारा को पीछे कार में बैठाती है और वहाँ से निकल जाती है। सैमुअल से बचने के लिए रोज़ गाड़ी बहुत तेज़ चला रही थी और तभी अचानक सामने से वही जर्मन लड़का इरिक आ जाता है, जिससे कि टक्कर होने ही वाली थी, लेकिन जैसे तैसे रोज़ इरिक को टक्कर होने से बचा लेती है और उसकी कार का एक्सीडेंट हो जाता है।
फिर एरिक आकर उन्हें कार से बाहर निकालने की कोशिश करता है और उसे सामने से एक और कार आती हुई नजर आती है, जिससे कि वो मदद मांगने जाता है, लेकिन उस कार में सैमुअल होता है। सैमुअल कार से बाहर आकर एरिक को मार डालता है और इतने में रोज़ वहां से भागकर वापस जंगल में चली जाती है। वो रोज़ का पीछा करता है और थोड़ी दूर जाकर रोज़ गिर जाती है, जिसका फ़ायदा उठाकर सैमुअल रोज़ के पास आता है, लेकिन वो ठीक उसी तरह के ट्रैप में फंस जाता है जैसे कि इन गर्ल्स को पहले जंगल में मिला था। रोज़ को ट्रैप के ऊपर से कपड़े का निशान मिल जाता है जैसा कि एना ने उसे बताया था, और सैमुअल को उस ट्रैप में फंसाने के लिए वो जानबूझकर वहां पर गिरी थी। जिसके बाद में हम ये देखते हैं कि सैमुअल अभी भी उसी ट्रैप में फंसा हुआ है और उसे वहीं छोड़कर रोज़ जंगल से बाहर निकलती है, सारा के पास में आती है और दोनों हग करते हैं। दोनों सही सलामत उस जंगल से बाहर आते हैं और सैमुअल की कार में बैठकर वापस से अपने शहर की तरफ लौट जाते हैं, जिसके बाद में ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। दोस्तों ये मूवी चार गर्ल्स की है और इनमें से एक लड़की अपने ब्रोकन रिलेशनशिप और पर्सनल मैटर से ओवरकम करने के लिए इन लड़कियों के साथ में कैंपिंग करने के लिए इस ट्रिप पर आए हुए थे, जिनका सामना दो साइकोपाथ इंसान से होता है और ये मैन हंटर होते हैं जो कि जंगल में आने वाले लोगों को मार डालते हैं और उनका मीट भी खाते हैं। लेकिन रोज़ और सारा जैसे तैसे बचकर वापस आते हैं और इन्हें अपनी लाइफ की वैल्यू पता लगती है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा लाइक और comment करके ज़रूर बताइएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं जल्दी जल्दी इस चैनल पर वीडियो डालता हूँ।